So hello guys, welcome back to my YouTube channel Set Time Bound Goal. This और संदीप भैया। और गाइस ये वीडियो इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर तुम कुछ कर रहे हो तो सब काम करना छोड़ दो और इस वीडियो पर कंसंट्रेट करो, क्योंकि यहां मिल जाएंगे तुम्हारे उन सवालों का जवाब जो तुम्हें यूट्यूब पर ढूंढे नहीं मिलते हैं। Because this is the best video on YouTube. तो मैं तुमसे यही कहना चाहता हूं कि भाई साहब इस वीडियो को, इस लेक्चर को बिल्कुल भी आपको क्या नहीं करना है, इग्नोर नहीं करना है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना आपका कर्तव्य है और लाइक करना है अगर आप पुराने कैंडिडेट्स हैं तो। तो चलिए भाई, तभी तो पता चलेगा कितने पुराने लोग अपन को देख रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। और आज की वीडियो रिलेटेड है AKTU Counselling से, बट ये सिर्फ और सिर्फ AKTU Counselling के लिए ही नहीं है, और काउंसलिंग्स की भी मैं बात करूंगा। तो और इस वीडियो में मैं आपको लाइव वेबिनार का भी के बारे में भी आपको इंफॉर्मेशन दूंगा। अब लाइव वेबिनार क्या है, कैसा है, इसके बारे में आपको थोड़ी देर में पता चल जाएगा। पहली बात, मेरे पास जो सबसे ज्यादा सवाल आते हैं काउंसलिंग के टाइम में वो ये आता है कि भैया ब्रांच वर्सेस कॉलेज, अगर मैं CSE के लिए जाता हूं तो मुझे कॉलेज अच्छा नहीं मिलता है, और अगर मैं किसी अच्छे कॉलेज के चक्कर में जा रहा हूं तो ब्रांच थोड़ से थोड़ा सा कंप्रोमाइज करना पड़ रहा है। तो मैं किसके साथ कंप्रोमाइज करूं, ब्रांच के साथ कंप्रोमाइज करूं या कॉलेज के साथ कंप्रोमाइज करूं? ये सवाल मोस्टली बच्चों का है। और अब इस सवाल का अंत होगा, क्योंकि इससे आपको क्लियरली पता चल जाएगा कि व्हाट शुड यू डू। अब सिंपल फंडा है, सिंपल क्लियर बात है, सबको पता है CSE is the king, तो हमें CSE के पीछे भागना चाहिए। तो क्या है, कितने परसेंट तक सत्य है, ट्रू है, हमें कितने परसेंट तक CSE को फॉलो करना चाहिए, इस वीडियो में मैं यही बात करने वाला हूं। ये वीडियो इसी से रिलेटेड है, तो प्लीज यार इस वीडियो को इग्नोर मत करो। आओ हम आगे थोड़ा सा देखते हैं। अगर मैं सिर्फ यूपी टेक काउंसलिंग की बात करूं तो ज्यादातर टेक ब्रांचेज में मुझे ये ब्रांचेज देखने को मिल जाती हैं, CSE, AI, AI, CSE with AIDS, CSE with AIDL, CSE with cyber security, computer science, information technology, CSE with IoT, CSE design, CS and IT, CS and business, AI and DS, AI and ML, automation and, uh, automation and robotics, electronics and communication और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कंप्यूटर इंजीनियरिंग। ये कुछ टेक ब्रांचेस हमको AKTU के अंदर देखने को मिल जाती हैं। और अगर मैं जोसा वोसा की बात करूं तो mathematics and computing, IT and business, IT and business, और अगर तुम जागदली वगैरह में बात करो तो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग जैसी भी ब्रांचेस आपको देखने को मिल जाती हैं। तो इनमें से हमें प्रिफर क्या करना चाहिए? अब कई बार हम सिर्फ हर चीज हमारे हाथ में नहीं होती है, जैसे कोर CSE अगर मैं लेता हूं तो ये तुम्हें जितना दिख रहा है तुम जिसमें चाहो उसमें जा सकते हो, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक्स को हटा दो, अगर तुम कोर CSE देख रहे हो तो सीएस के जितने भी स्पेशलाइजेशन है तुम जिसमें चाहो उसमें तुम स्विच कर सकते हो और जब चाहो तब स्विच कर सकते हो। तो अब हमारे मन में, अब जैसे CSE सबका प्रिफरेबल ब्रांच होता है, सबसे पहले नंबर का Computer Science and Engineering होता है। तो कई बार ऐसा होता है कि कॉलेज थोड़ा लो हो रहा होता है तो हम सोचते हैं कि यार एक काम करते हैं, कॉलेज अच्छा ले लेते हैं लेकिन सीएस का कोई स्पेशलाइजेशन ले लेते हैं। अब AKTU में ही बहुत सारे प्राइवेट में स्पेशलाइजेशन खुले पड़े हैं। तो अब सवाल यह है कि हमें कोर CSE लेके थोड़े से खराब कॉलेज को चूज कर लेना चाहिए, थोड़े से लो ग्रेड के कॉलेज को चूज कर लेना चाहिए, या स्पेशलाइजेशन लेके थोड़े अच्छे कॉलेज को चूज कर लेना चाहिए, या फिर कोर ब्रांच लेके एक बहुत ही अच्छे कॉलेज को चूज कर लेना चाहिए। ये बड़ा सवाल है क्योंकि इसी आईआईटी लखनऊ में अड़तीस हजार पे Computer Science की सीट बंद होती है और चालीस पैंतालीस पचास हजार तक सेल्फ फाइनेंस और AI की सीट बंद होती है और वही Chemical एक लाख डेढ़ लाख तक चला जाता है। तो क्या अगर मेरी रैंक लो है तो क्या मैं आईआईटी लखनऊ जैसे कॉलेज को चूज करूं, चाहे मैं Chemical में जाके ही पढ़ रहा हूं, या फिर मैं आईआईटी लखनऊ के CSE AI के चूज करने के बजाय केएनआईटी, बीआईटी या जेएसएस का कोर CSE चूज करूं? तो ये सवाल हमारे मन में बड़ा ज्यादा होता है और ये सिर्फ सिर्फ किसी एक ही कॉलेज या किसी एक ही काउंसलिंग के पर्सपेक्टिव से बात नहीं कर रहा हूं। हर कॉलेज में, हर काउंसलिंग में, जब भी चाहे हम एमपीडीटी में बैठे हैं, चाहे हम जोसा में बैठे हैं, चाहे हम सीसैब में बैठे हैं, या चाहे हम अदर स्टेट की काउंसलिंग में बैठे हैं, ये सवाल हमारे मन में बड़ा निरंतर आ, क्या रहता है, उठता रहता है कि हमें इसमें से चूज क्या करना चाहिए। अब कुछ ब्रांचेज हैं AIML जो CSE के साथ नहीं है, AIDS, क्या इनका कुछ future है, क्या हमें इसमें जाना चाहिए? तो अब क्या है कि इस सवाल का जवाब ही हम आपको देने आए हैं। अब देखो, अगर मैं टेक ब्रांचेस की बात करूं तो यही टेक ब्रांचेज हैं। कोर ब्रांचेस की बात करूं तो Electrical है, Civil है, मैकेनिकल है और Chemical भी अब कोर ही समझ लो, तो ये सारी कोर ब्रांचेस हैं। उसके अलावा AKTU में कुछ अदर ब्रांचेस भी हैं। तो अब लोगों के मन में कई बार सवाल आता है, क्या हमें इंडस्ट्रियल एंड प्रोडक्शन आईपी जैसे ब्रांचेस चूज करना चाहिए, क्या हमें इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कंट्रोल आईसी जैसी ब्रांचेस चूज करना चाहिए, क्या एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग चूज करना चाहिए, क्या ऑटोमोबाइल चूज करना चाहिए, क्या बायोकेमिकल चूज करना चाहिए, फूड टेक में कोई future है, manufacturing technology, plastic technology, textile, textile engineering, carpet technology, क्या इन सब में future है? और गाइज तुम यकीन मानो इसमें से मोस्ट ऑफ द ऐसे ब्रांचेज हैं जिन्हें नहीं लेना चाहिए, मतलब जिन्हें लेना मैं ज्यादा प्रेफरेबल नहीं समझता हूं, क्योंकि आजकल ऐसा देखा जा रहा है कि जॉब शॉप्स की बड़ा कमी है, ज्यादातर लोग बेरोजगार बेरोजगार मिल जाएंगे आपको ऐसे ब्रांचेस के। तो सवाल ये है कि क्या हमें अगर अच्छा कॉलेज भी मिल रहा हो तो क्या हमें इन ब्रांचेस को चूज करना चाहिए? तो ये सवाल बड़ा ही इंपॉर्टेंट है।
अब जैसे अगर मैं बात करूं स्पेशलाइजेशन की, तो जनरल एक ऑर्डर क्या होना चाहिए? हम सबको पता है कि CSE किंग ब्रांच है, क्या आगे भी ये किंग ब्रांच रहने वाला है? बहुत सारे बड़े-बड़े रिपोर्ट्स के मुताबिक बहुत सारे बड़े लोगों ने भी ये बात बोल रखा है कि आने वाले टाइम में AI will replace computer science jobs. Computer science जो प्रोग्रामर्स के जॉब हैं या जो जो डेटा हैंडलिंग वाले जॉब्स हैं, मोस्टली इन जॉब्स को AI रिप्लेस करने वाली है, बहुत सारे रिपोर्ट्स का ही कहना है। तो ये क्या, ये जो बात है कि किस हद तक सही है, फ्यूचर में क्या ग्रोथ है? कहीं ऐसा तो नहीं है सर हर बंदे को CSE चाहिए? वही अगर एक नॉर्मल कॉलेज को उठा के देखिए, किसी भी प्राइवेट कॉलेज, नोएडा, गाजियाबाद, दिल्ली, कानपुर, तुम बेंगलुरु, कहीं पे भी उठा के देखो तो एक चीज तुम्हें देखने को मिल जाएगा, चाहे वीआईटी हो या जो भी हो, पांच पांच, जैसे वीआईटी में 6000 कंप्यूटर साइंस के बच्चे हैं, कितने ज्यादा हैं। यहाँ पे तुम देख लो नोएडा गाजियाबाद के कॉलेजों में हजार बारह सौ बच्चे सिर्फ CSE और इसके स्पेशलाइजेशन के हैं, और बाकी सिविल में कितनी सीट होती है? Civil Engineering की 60 सीट, मैकेनिकल इंजीनियरिंग की 60 सीट, Chemical की जीरो, Chemical तो पढ़ाते ही नहीं है ज्यादातर कॉलेजेस प्राइवेट में। तो क्या इनमें मतलब ऐसा तो नहीं होगा कि इतने ज्यादा जब सॉफ्टवेयर इंजीनियर मैन्युफैक्चर हो रहे हैं, प्रोड्यूस हो रहे हैं हर साल, तो कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि आने वाले कुछ सालों में, 5-10 सालों में सैचुरेशन आ जाए, ये यहाँ पे भी जॉब मिलना उतना टफ हो जाए? क्या क्या ऐसा भी, क्या ऐसा होने वाला है? क्या क्या ऐसा होने वाला है? जैसे अगर मैं इसी की बात करूं तो जब से चाइना की कंपनीज इंडिया में बैन हुई हैं, तब से इलेक्ट्रॉनिक सेमीकंडक्टर की कंपनीज यहाँ एस्टैब्लिश हो रही हैं, इनकी खुद की मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट होने का प्लान है। तो आने वाले टाइम में बहुत सारी रिपोर्ट्स का कहना है कि जो इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर हैं इनकी हायरिंग बहुत तेजी के साथ बढ़ने वाली है, मतलब इनका जो हायरिंग का स्लोप है बहुत तेज रहने वाला है। और चूंकि IT सेक्टर में तो फायरिंग जितना जल्दी हायरिंग होता है उतना जल्दी फायरिंग होता है, पर इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री में ऐसा मतलब फायरिंग इतना जल्दी नहीं होता है। तो क्या इलेक्ट्रॉनिक्स का करियर पीक पे जाने वाला है अब? क्या इस बात सही है? तो इस पे चर्चा करना बड़ा आवश्यक है। आप एडमिशन लेने तो जा रहे हो, पर एडमिशन में एडमिशन लेने से पहले या अगर आपने एडमिशन ले लिया है तो पहले इन ब्रांचेस के बारे में आप अच्छे से जान लो कि हम कौन से ब्रांच में जाएंगे तो इसका फ्यूचर स्कोप क्या है। क्योंकि ज्यादातर लोग ब्रांच तो ले लेते हैं लेकिन उन्हें पता नहीं होता है कि इसका फ्यूचर स्कोप क्या होने वाला है। तो और कौन सी ब्रांच ज्यादा टफ है हमें ये भी समझना है। कुछ ब्रांचेस बहुत टफ हैं और कुछ ब्रांचेस बहुत ईजी हैं। कुछ ब्रांचेस ऐसी हैं कि वहां पे तुम्हें उस ब्रांच से हट के कुछ काम करने का मौका नहीं मिलेगा, और कुछ ब्रांचेज ऐसी हैं जो एकदम परफेक्ट हैं अगर सिविल सर्विसेज की तैयारी करनी हो तो, मतलब बहुत ही ज्यादा, क्योंकि पढ़ना उतना ज्यादा नहीं होता है पास होना उतना कठिन नहीं होता है जितना अदर ब्रांचेज में होता है। तो सर ये कौन सी ब्रांचेज हैं? अब ब्रांचेज पे थोड़ी सी ना एक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए बेसिक कॉलेज चूज करने से पहले, और उसी के आधार पे अगर आप अपनी चॉइस प्रेफरेंस बनाओगे तो पक्का आप बिल्कुल फ्यूचर में नहीं पछताओगे। अब हम लोग के टाइम में तो हम लोग को तो कुछ पता नहीं था, हम लोग बिना जाने बस सुन सुन के ले लिए, CSE बढ़िया है CSE ले लो, इलेक्ट्रॉनिक्स बढ़िया है इलेक्ट्रॉनिक्स ले लो, पर तुम सुन के मत लो, तुम भीड़ के पीछे मत भागो, तुम अपने इंटरेस्ट को पकड़ो, इंटरेस्ट को समझो और उसके आधार पे ब्रांच का चयन करो। तो मैं और हमारी पूरी की पूरी टीम इसी बात पे जाना चाहती है, इसी बात को ये आपसे कन्वे कराना चाहती है कि जो भी ब्रांचेज हैं, CSE, AI, data science, cyber security, IoT, जो भी ब्रांचेज हैं, इनको हम कंपेयर करके आपको दिखाएं, इनके फ्यूचर स्कोप को दिखाएं, इनके फ्यूचर स्कोप को दिखाएं, इनमें एक एवरेज सैलरी क्या हो सकती है इसके बारे में आपको बताएं, यहाँ पे लाइफ स्टाइल कैसी है इसके बारे में बताएं, ताकि आप उसके बाद सब कुछ जानने समझने के बाद आप डिसाइड करो कि which branch is good for you. क्योंकि कुछ लोग सिर्फ जॉब के पर्पज से आते हैं, कुछ लोग रिसर्च के पर्पज से बीटेक करने आते हैं, कुछ लोग को बीटेक करने के बाद एमबीए करना होता है, कुछ लोग ऐसे लोग होते हैं जिनको सरकारी नौकरी चाहिए बीटेक करने के बाद। तो आपके लिए बेस्ट क्या है, you have to know all the things. तो अब क्या है ना, इसी के, इसी के लिए हमारी टीम ने एक लाइव वेबिनार रखा हुआ है। क्या रखा हुआ है? लाइव वेबिनार। ये आज ही है, संडे को है, संडे को है 8 पीएम पर एक लाइव वेबिनार है, संडे को 8 पीएम पर है। और यहाँ पे हमारी मोस्ट ऑफ द टीम आएगी, जहां पे हम आपको ब्रांचेस का आइडिया देंगे, फर्स्ट ईयर में आपको क्या करना है, रोड मैप क्या होना चाहिए फर्स्ट ईयर का, क्योंकि हम एक बहुत बढ़िया नारा है कि एक इंजीनियरिंग एस्पिरेंट को फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर में अपने स्किल को डेवलप करना चाहिए, थर्ड ईयर में उसे इंटर्नशिप और पीपीओ पे फोकस करना चाहिए, और फाइनल ईयर तो प्रोजेक्ट का ही है, जहां पे प्रोजेक्ट और हमें प्लेसमेंट पे फोकस करना होता है। तो पहला और दूसरा साल बड़ा ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, जहां हमें अपने स्किल को सीखना होता है, इंजीनियरिंग को एक्सप्लोर करना होता है, क्योंकि थर्ड ईयर फोर्थ ईयर में एक्सप्लोर करने का उतना टाइम नहीं मिल पाता है, क्योंकि वहां पे तो फिर जो तुमने दो साल में सीखा है वही इंप्लीमेंट करना है, उसी के बेसिस पे या तो इंटर्नशिप्स लेनी है या फिर जॉब्स लेनी है। तो एक road map BTech first year candidate के लिए क्या होना चाहिए ये भी हम आपको बताएंगे। तो इसमें क्या है भाई साहब, एक क्यू एंड ए सेशन है, हालांकि ये क्या है लाइव वेबिनार है। इससे पहले भी मैं एक रुपए का लाइव वेबिनार लिया था और आज फिर एक रुपए का लाइव वेबिनार लेने वाला हूं, और उसके बाद से उसी में आपको क्यू एंड ए सेशन भी मिलेगा, मतलब आपको डाउट पूछने का मौका भी मिलेगा। अब आपके मन में सवाल होगा भैया वेबिनार ज्वाइन कहां से करना है, तो कुछ नहीं ज्वाइन करना है, सबसे पहले आपको वेब डॉट एस टी बी जी पे जाना है, मतलब हमारी जो वेबसाइट है या एस टी बी जी एस टी बीजी आप डाउनलोड कर लीजिए, that's it. S T BG, app जो है, S T BG academy app, S T BG academy app आप डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद से आपको कुछ ऐसा देखने को मिल जाएगा। अब स्टोर पे जाइए, स्टोर पर जाने के बाद से आपको कोर्सेज देखने को मिल जाएंगे, that is live webinar Sunday 8 PM। तो आज है संडे और आज 8 बजे आपको लाइव वेबिनार मिलने वाला है, जहां पे हम सारा कुछ आपके साथ डिस्कस करेंगे। अब क्या है इस लाइव वेबिनार में, तो सिंपल सिंपल सा बात है, लाइव वेबिनार वैसे तो एक हजार रुपए का है, पर नौ सौ निन्यानवे रुपए डिस्काउंट है और एक रुपए में आपको ये वेबिनार अटेंड करने का मौका मिलेगा। पर ये सबको नहीं मिलेगा क्योंकि 400 लोग पहले ही आ चुके हैं, 400 के आसपास लोग पहले ही आ चुके हैं और सीट हमारे पास ओनली 500 थी। हालांकि ये ऑनलाइन था तो सीट 500 थी। तो अब क्या है, सिर्फ 500 लोग ही आएंगे और वही लोग क्वेश्चन कर पाएंगे। हाँ, बाकी लोग देख सकते हैं, अपन लोग इसको ब्रॉडकास्ट कर सकते हैं, बट बाकी लोग सिर्फ देख पाएंगे, they can't ask the question. लेकिन 500 लोग जो फर्स्ट आ रहे हैं वो अपने सवालों को पूछ सकते हैं। तो मैं आपसे कहूंगा कि आप फटाफट इसे ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि आप जितना जल्दी ज्वाइन करेंगे उतना जल्दी आपको सवाल पूछने का मौका मिलेगा। तो आपको बाय now पर क्लिक करना है और यहां से एक रुपए का दक्षिणा देना है और दक्षिणा देने के बाद से आपको प्लान जो आपको ये वेबिनार ज्वाइन कर लेना है। सिंपल सिंपल सा फंडा है। अब इसमें साथ ही साथ हमारा जो पिछला वेबिनार हुआ था, लगातार 8 घंटे हमने वेबिनार लिया था और हर एक बच्चे से बात की थी। इस बार तो सीट 500 है, पिछले बार लगभग 800 के आसपास सीट थी और 800 खचाखच भरी हुई थी और मैं 800 बच्चों से बात किया। तुम बोलोगे भाई साहब ये कैसे पॉसिबल है, तो 8 घंटे बात किया था, 8 घंटे, और उस टाइम पे मैं अकेले बात किया था। लेकिन इस टाइम पे टेंशन मत लो, मैं सिर्फ अकेले नहीं बात करने वाला हूं, पूरी टीम बात करने वाली है। इसमें आईटीज के भी बंदे होंगे, डीटीयू के भी बंदे होंगे, एचबीटीयू के भी बंदे होंगे, ऐसे लोग जो थोड़ी सी अच्छी समझ रखते हैं काउंसलिंग का और करियर का, तो वो तुम्हें गाइड करेंगे। मैं तो रहूंगा ही, मैं तुम्हारे सवालों का तो जवाब दूंगा ही, लेकिन और भी IT से भी लोग आएंगे जिनसे तुम सवाल पूछ सकते हो। तो ये तुम्हारे लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी होगी कि कॉलेज में जाने से पहले तुम सारे मसलों को समझ के जा रहे हो और सारी चीजों को जान के जा रहे हो। और साथ ही साथ जो लोग इसे ज्वाइन कर रहे हैं, इसमें जो प्राइवेट कॉलेजेस हैं, जो गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, जो मैंने आपको पहले भी दिखा दिखा चुका है, उसकी पीडीएफ भी आपको फ्री मिलने वाली है। तो आपको I think ये बात समझ में आ गया होगा कि सेमिनार का महत्व क्या है, इस वेबिनार का महत्व क्या है। और सच में गाइस ये वेबिनार अगर मेरे टाइम पे होता तो मैं 100% इसको क्या करता, ज्वाइन करता, क्योंकि ये इतना ज्यादा महत्वपूर्ण है कि मत पूछो। अच्छा एक बात और, अगर अभी तक, अगर आपने अभी तक हमारा AKTU की AKTU Counselling का प्रोग्राम नहीं लिया हुआ है, AKTU Counselling का प्रोग्राम नहीं लिया हुआ है, तो भाई साहब ले लीजिए, क्योंकि बर्थडे के दिन से मेरे अब तक ऑफर चल रहा है। दो बार ऑफर खत्म हो गया, एडजस्ट हो गया, सौ सौ कूपन कोड हमने लगाए थे और दोनों कूपन कोड्स मतलब दोनों बार हमारे कूपन कोड खत्म हो गए। इवन देन बच्चों के कॉल्स आ रहे थे कि भैया प्लीज एक दिन के लिए और एक्सटेंड कर दो, एक दिन के लिए और एक्सटेंड कर दो। तो आज लास्ट एक्सटेंशन है, आज लास्ट डे है, आज रात को 11 बजे तक कूपन कोड खत्म हो जाएगा। तो 2500 का जो प्रोग्राम था हमारा अभी आपको 1500 रुपए में मिलने वाला है। तो ये बड़ा ही ज्यादा रोचक चीज है आपके लिए। तो मैं आपसे यही कहूंगा कि अगर अभी तक आपने AKTU का प्लान नहीं लिया है तो ले लीजिए। और वैसे भी AKTU का शेड्यूल एक दो दिन में आने वाला है, अभी यूपी टेक वालों ने शेड्यूल अपना जारी नहीं किया है, तो ये शेड्यूल आप ये, ये प्लान आप जरूर ले लीजिएगा, क्योंकि शेड्यूल आने के बाद से प्राइस तो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगी और उसके बाद हम ज़्यादा एक्सपेक्ट भी नहीं करेंगे कि कोई आए। रीज़न ये है कि उस टाइम पे हमारे ऊपर बहुत ही ज़्यादा लोड होता है। तो अगर अभी तक आपने नहीं लिया है तो फटाफट इसे ज्वाइन करिए और बाकी आप वेबिनार में आइए, वेबिनार में आपके सारे सवालों का जवाब मिल जाएगा। जितने भी क्लॉज, जितने भी कॉलेजेस हैं उनके टॉप ब्रांचेज को, साथ ही साथ कौन से कॉलेज के कौन से ब्रांच में ज्यादा अच्छी पढ़ाई है, कहाँ की फैकल्टी ज्यादा अच्छी है और इन सब ब्रांचेस का फ्यूचर स्कोप क्या है, ये भी आपको जानने को मिलेगा। लेकिन अगर आप आ रहे हैं तो पूरे धैर्य के साथ आइएगा। हो सकता है कि 8 से लेके 12 बजे तक वेबिनार चले, लेकिन आप बहुत कुछ सीख के जाओगे, इतना कुछ सीख के जाओगे कि आप खुद को ऐसा महसूस करोगे कि ठीक है, engineering में एंटर करने से पहले एक engineering की बढ़िया फील आ गई। तो भाई साहब सीट कम है, तो आप लोग प्लीज जो आना चाह रहा है, ये कोई जबरदस्ती नहीं है और कोई वो भी नहीं है, जो आना चाह रहा है वो पूरे धैर्य के साथ आए, लेकिन आप में से सिर्फ वही बंदा आए जो इंटरेस्टेड है, जिसको पूरा देखना समझना है। प्लीज सीट मत खराब करना, क्योंकि तुम्हारे चक्कर में एक बंदा और रह जाएगा जो आना चाह रहा है। तो अगर आप कुछ सीखना चाहते हो तो आके जरूर सीखिएगा। तो I hope आपके सारे डाउट्स क्लियर होंगे, होंगे, हो गए होंगे। अब आपका अब आपके मन में ये सवाल आएगा, भैया आपने तो ये बताया ही नहीं कौन सा ब्रांच बेस्ट है। तो वेबिनार ही इसी बात का है। एक्चुअली इसको मैं एक लाइन में, दो लाइन में नहीं समझा सकता, चार लाइन में नहीं समझा सकता। आप वेबिनार में आइए, वेबिनार में हम समझेंगे कि कौन से ब्रांच में क्या स्कोप है और एक ब्रांच और चॉइस फिलिंग बनाते टाइम एक ब्रांच का ऑर्डर क्या रखना चाहिए, Best branch क्या है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और जो लोग वेबिनार में ना आ पाए उसी वेबिनार में आपको क्या होगा, वो चीजें मतलब वो वीडियोस दिख जाएंगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा एंड जय हिंद।